Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T commission 2020 की तैयारियों के अंतर्गत हमने इससे पहले बहुत सारी अपनी वीडियोस अपलोड कर ली हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उन्हें भी देख लीजिए, क्योंकि उसमें हमने बहुत सारे जो प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उनको discuss किया हुआ है और साथ ही साथ बहुत सारे प्रश्नों को भी हमने इसके अंतर्गत discuss किया हुआ है। और उन जो आपका ये परीक्षा होने जा रही है 20 दिसंबर को, उसके लिए आप देख सकते हैं Hindi sahitya warta में हमने बहुत सारे Mock test ugc net की परीक्षा के लिए भी बनाए थे, तो वहाँ से भी आपको काफ़ी हेल्प हो सकती है। तो देखिए, अब जो है परीक्षा के लिए सिर्फ पाँच दिन रह गए हैं और इन पाँच दिन में पाँच टॉपिक्स मैं आप आज आपके बीच में discuss करने जा रहा हूं कि कौन से वो टॉपिक्स हैं जिनको आपको एक नज़र में ज़रूर देखना चाहिए परीक्षा से पहले। सबसे ज़्यादा प्रश्न जहां से आते हैं देखिए वो यही हैं आपका हिंदी साहित्य और हिंदी व्याकरण, साइको और एचपीजी के पारिभाषिक शब्द। तो मैक्सिमम प्रश्न इन यूनिट से पूछे जाते हैं, तो इसीलिए ये पांच टॉपिक्स मैंने आज फोकस किए हैं कि इससे रिलेटेड आपको कुछ प्रश्न मैं आपको बताऊं। और इसमें हम लगभग तीस प्रश्नों को discuss करेंगे जो हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण और साइको के हैं। इसके अलावा दोस्तों एचपीजी के और पारिभाषिक शब्द आपको जहां कहीं से भी मिलते हैं आप उनको एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो आज जो तीस प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूं वो हिंदी साहित्य के हैं और साथ ही साथ व्याकरण के हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देखते हैं प्रश्न संख्या एक। पहला प्रश्न है देखिए, शांत रस के प्रतिष्ठापक आचार्य कौन हैं? तो देखिए सबसे पहले अगर हम रसों की बात करें तो आचार्य जो भरत मुनि हैं उनकी जो कृति है देखिए नाट्यशास्त्र, उसमें उन्होंने रसों की संख्या मानी है आठ, ठीक है। लेकिन उसके पश्चात जो शांत रस को जोड़ा गया था, ये जो किसके द्वारा जोड़ा गया था, प्रश्न ये है, तब इनकी संख्या हो गई थी नौ, ठीक है। अब देखिए प्रश्न ये है कि शांत रस के प्रतिष्ठापक आचार्य कौन हैं? तो विकल्प हैं उद्भट, भरत मुनि, रुद्रट और विश्वनाथ। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होना चाहिए देखिए वो है विकल्प नंबर ए, रुद्रट। तो रुद्रट ने क्या है, शांत रस का प्रतिष्ठापक, या ये यूं कहें कि इसकी स्थापना इसने एक तरीके से की है। तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक, उद्भट। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अभिनव गुप्त का दार्शनिक आधार क्या है? तो देखिए आपने देखा होगा कि जो आचार्य भरतमुनि का नाट्यशास्त्र है, ठीक है, जो रस निष्पत्ति का सिद्धांत दिया है, उसके बाद उन्होंने उसको क्या किया है, व्याख्यायित किया है पांच लोग, चार लोगों ने। कौन कौन से हैं वो, वो आपको पता होना चाहिए। उनके फिर कई बार ये दर्शन पूछ लिए जाते हैं, कई बार उनके जो है जो सिद्धांत हैं वो पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर दर्शन से मैंने प्रश्न इसलिए रखा गया है, रखा है क्योंकि कई बार क्या होता है कि जो आपको सिद्धांत तो आ जाते हैं, इनके दर्शन आपको मालूम नहीं होते हैं। तो अभिनव गुप्त का यहाँ पर पूछा गया है, अगर इनके सिद्धांत की बात करें तो इनका जो सिद्धांत है देखिए वो है अभिव्यक्तिवाद, ठीक है। तो प्रश्न यह है कि इनका दार्शनिक आधार क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो है विकल्प नंबर चार, शैव दर्शन। तो इनका दर्शन था शैव दर्शन। अगर हम मीमांसा दर्शन की बात करें तो यह है आपका भट्ट लोल्लट का, और न्याय दर्शन है शंकुक का, ठीक है। सांख्य दर्शन यह है भट्टनायक का, ठीक है ना। तो ये इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार, अभिनव गुप्त का दार्शनिक आधार है शैव दर्शन। प्रश्न संख्या तीन है देखिए, प्लेटो का शिष्य अरस्तु था, तो अरस्तु किसके गुरु थे? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर तीन, सिकंदर, ठीक है। प्लेटो के गुरु कौन थे? सुकरात।
ठीक है। और अरस्तु किसके थे? अरस्तु थे आपके सिकंदर के, ठीक है ना। और अरस्तु के जो गुरु थे वो थे प्लेटो। क्लियर है। इस तरीके से भी आपको इसमें कई बार पूछा जा सकता है परीक्षा में। अगला प्रश्न है देखिए, लिरिकल बैलेड्स के रचनाकार वर्ड्सवर्थ हैं और इसके कितने संस्करण प्रकाशित हुए हैं? तो लिरिकल बैलेड्स ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है, अक्सर आपने देखा होगा कि परीक्षाओं में पूछी जाती है वर्ड्सवर्थ की ये रचना है। वहाँ पर इस तरीके से ही प्रश्न पूछा जाता है कि ये किसकी रचना है, तो इसलिए इसका जो अलग प्रश्न बनता है वो मैंने आपके बीच में रख दिया है कि इसमें संस्करण कितने हुए हुए हैं इसके प्रकाशित। तो वो है देखिए विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा, चार इसके संस्करण हैं। कौन कौन से हैं, क्या क्या उनके नाम हैं, ये भी आप एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर पढ़ के जाइएगा। यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है और बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर जो आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र है उनसे रिलेटेड प्रश्न मैं आपके आपके लिए लेके आऊँ, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, कौन सा सिद्धांत आई ए रिचर्ड्स का नहीं है? तो देखिए आई ए रिचर्ड्स ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इनसे भी प्रश्न पूछा जाता है, इनकी कृति कौन सी है, इनका सिद्धांत कौन सा है, इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनको भी आप एक बार जरूर पढ़ के जाइएगा। यहाँ पर सिद्धांत की बात की गई है तो इनके जो सिद्धांत हैं देखिए वो है आपका संप्रेषण और मूल्य सिद्धांत, ये दोनों सिद्धांत इन्होंने दिए हैं। विकल्प नंबर तीन और चार इसका सही उत्तर होगा। अगर हम निर्व्यक्तिकता के सिद्धांत की बात करें तो ये टी एस इलियट का है। अगर कल्पना सिद्धांत को मान को देखें तो कल्पना का जो सिद्धांत दिया है देखिए ये दिया है कॉलरिज ने। इन सिद्धांतों को भी आप एक बार जरूर याद करके जाइएगा। नेक्स्ट है देखिए, दांत में फंसी कुर्सी किस विधा की रचना है? आपने देखा होगा हिंदी साहित्य के अंतर्गत या तो इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि किस विधा की रचना है, या फिर किस काल का या किस समय का जो है कवि या लेखक है, इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, किस युग के कवि हैं, इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पर मैंने विधा पूछी है कि दांत में जो फंसी कुर्सी है वो किस विधा की रचना है, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन, निबंध विधा की। और ये निबंध कैसा है? ये व्यंग्य व्यंग्यकार व्यंग्य व्यंग्यात्मक निबंध है, ठीक है ना। और व्यंग्यात्मक निबंधकारों में प्रमुख जो नाम है वो किसका है? हरिशंकर परसाई जी का है। अगर हम दांत में फंसी कुर्सी निबंध की बात करें तो ये किसकी है? ये गोपाल चतुर्वेदी का निबंध है, ठीक है। तो इस तरीके से सही उत्तर इसका क्या होगा? निबंध होगा। तो जो प्रमुख प्रमुख रचनाएं हैं उनके आपने विधाएं भी याद रखनी है, उनके रचनाकार भी याद रखने हैं, यहीं से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। और तैयारियां आपकी I hope कि चल ही रही होंगी अच्छी, और बेस्ट विशेज़ आप सब लोगों के लिए कि आप जो परीक्षा है वो अच्छे से करके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, उपाहम लिबिडो शब्द किससे संबंधित है? तो देखिए उपाहम लिबिडो शब्द किससे संबंधित है, ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। विकल्प है देखिए समाजवाद, मनोविश्लेषणवाद, मार्क्सवाद या फिर गांधीवाद, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है मनोविश्लेषणवाद, विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। उपाहम इसको ईड के नाम से भी जाना जाता है, आई और डी, जबकि लिबिडो, लिबिडो का मतलब है आपकी यौन ऊर्जा, ठीक है ना। तो ये बातें किसके अंतर्गत आती हैं? ये आती है आपकी मनोविश्लेषण के अंतर्गत, ठीक है। कई बार मनोग्रंथियां जो पूछ ली जाती हैं उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इलेक्ट्रा इडिपस ग्रंथियां क्या होती हैं, इनको भी आप एक बार जरूर पढ़ के जाएं परीक्षा से पहले। अगला प्रश्न है देखिए, जायसी के समकालीन शासक थे। तो ये प्रश्न इसलिए रखा गया है क्योंकि ये साहित्य को भी छू रहा है और साथ ही साथ आपका जो हिस्ट्री वाला पोर्शन है उसको भी थोड़ा सा कवर अप कर लेता है। तो जायसी जो समकालीन थे देखिए ये थे सिकंदर लोधी और बाबर के समकालीन। हालांकि शेरशाह सूरी के थे, लेकिन इसमें आगे जो जहांगीर जुड़ गया है तो इसलिए विकल्प नंबर बी इसका ऑटोमेटिकली गलत हो जाता है। तो सही जो उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर एक, सिकंदर लोधी और बाबर। ठीक है, जायसी और जायसी को जो कुरूप किसने कहा था ये भी कई बार पूछा जाता है, तो ये कहा था शेरशाह सूरी ने उनका मजाक उड़ाया था। ठीक है ना, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। और जायसी की जो प्रमुख रचना है वो पद्मावत, पद्मावती का जो नागमती वियोग खंड है उसको हिंदी साहित्य की अनुपम निधि कहा जाता है। ठीक है, इस तरीके से आपने इसको याद रख लेना है। अगला प्रश्न है देखिए, मैं राम का कुत्ता मुतिया मेरा नाव पंक्ति किसकी है? तो ये वाली पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, किसकी है? विकल्प हैं देखिए तुलसीदास, रैदास, कबीरदास और मलूकदास। जितने भी यहाँ पर कवि रखे गए हैं ये सब के सब कैसे हैं? आपके निर्गुण संत काव्यधारा के कवि हैं। इस चीज़ के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि कौन सा निर्गुण कवि है, कौन सा सगुण कवि है, कौन सा ज्ञानाश्रय या प्रेमाश्रय शाखा के कवि हैं, ये भी आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाएं। और इसके ऊपर हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया है, अपना जो भक्ति काल है उसके ऊपर Hindi sahitya warta चैनल में आप देख सकते हैं। जो ugc net की हम तैयारियां वहां पर करवा रहे हैं, इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसमें हमने इस चीज़ को विस्तार से वर्णित किया हुआ है। इनकी जो प्रमुख पंक्तियाँ हैं वो भी उन, आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर तीन, कबीरदास जी की ये पंक्तियाँ हैं। अगर हम तुलसीदास की प्रसिद्ध पंक्ति की बात करें तो इनकी जो प्रसिद्ध पंक्ति है देखिए ये है गोरख जगायो जोग भक्ति बगायो लोग। विकल्प नंबर ए का क्या है, तुलसीदास की ये पंक्तियां हैं। अगर रैदास की बात करें तो इनकी जो प्रमुख पंक्ति है देखिए, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। ठीक है, तो ये भी कई बार परीक्षा में पूछी जाती है। कबीरदास की मैंने आपको बता दिया, इसके अलावा कबीरदास ने अन्य भी बहुत सारी पंक्तियां कही हुई हैं तो आप उनको भी पढ़ के जा सकते हैं। अगर हम प्रमुख पंक्ति मलूकदास की देखें तो इनकी जो प्रमुख पंक्ति है देखिए, अजगर करे ना चाकरी पंछी करे ना काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। ठीक है, तो ये वाली पंक्ति किसकी है, मलूकदास की है प्रमुख। तो यहाँ पर चार कवि थे, इन चारों की मैंने प्रमुख पंक्तियां आपको बता दी है। इन्हीं से रिलेटेड प्रश्न जो है परीक्षा में पूछा जाता है, तो परीक्षा से पहले इनकी पंक्तियों को एक बार आप जरूर देखें। अगला प्रश्न है देखिए, कौन सा कवि तार सप्तकों के कवियों में शामिल नहीं है? तो तार सप्तक के कवि बहुत महत्वपूर्ण है और तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था ये भी पूछा जाता है परीक्षा में, और कितने सप्तक अब तक प्रकाशित हो चुके हैं ये भी पूछा जाता है। पहला जो सबसे पहले तार सप्तक ही आता है, कई बार हम गलतीवश उसको प्रथम तार सप्तक भी कह देते हैं, वो प्रथम तार सप्तक नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, तार सप्तक है। ठीक है, उसके अलावा जो उसके बाद प्रकाशित हुआ है ना, उसका नाम है दूसरा सप्तक, फिर तीसरा सप्तक, फिर चौथा सप्तक। ठीक है, यहाँ पर प्रश्न ये है कि जितने भी तार सप्तक हैं उनमें से कौन सा एक कवि ऐसा है जो इसमें शामिल नहीं है चारों के चारों सप्तकों में? तो वो है देखिए आपका विकल्प नंबर चार, केदारनाथ अग्रवाल। अगर हम रामविलास शर्मा की बात करें तो ये थे आपके पहले सप्तक के, सॉरी जो सप्तक है, जो तार सप्तक है मतलब उसके कवि। उसके बाद मदन वात्स्यायन ये आपके तीसरा सप्तक के हैं, जबकि श्री राम वर्मा ये चौथा सप्तक के कवि हैं। ठीक है, इस तरीके से आपने इनको याद रखना है। केदारनाथ अग्रवाल किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं आपके प्रगतिवाद के अंतर्गत, है ना। तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर चार। प्रश्न संख्या ग्यारह है, देखिए हिंदी शब्दकोश में क्ष का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो ग्यारह से लेकर के जो आगे के प्रश्न हैं वो हैं आपके व्याकरण से संबंधित प्रश्न। तो यहाँ पर पूछा यह गया है कि शब्दकोश में यदि आपने क्ष का क्रम, क्ष क्रम वाले शब्द अगर ढूंढने हो शब्दकोश में तो आप कहाँ पर ढूंढेंगे उनको? ठीक है, तो सही जो उत्तर होगा देखिए इसका कि क्ष का जो क्रम आता है वो आपका क के बाद ही आ जाता है। क्यों? क्योंकि क्ष अपने आप में किससे बना होता है? क से बना होता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? क्ष को संयुक्त व्यंजन। और इसका कई बार इस तरीके से विच्छेद भी पूछा जाता है, तो यह है क जमा श जमा अ, सही इसका जो संधि होगी इसकी इस तरीके से होगी। ठीक है, तो इसलिए विकल्प नंबर क इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या ग्यारह है, देखिए वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है? तो ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती ही रहती है। तो देखिए हम कई बार गलती ये कर देते हैं कि सन्यासी हम किस तरीके से लिखते हैं, जो विकल्प नंबर ए वाला है, तो ये क्या है अपने आप में गलत है, क्योंकि संन्यासी तो सौ के ऊपर जहां पर बिंदी लगी होगी आधा नौ होगा, उसके बाद यासी होगा, सन्यासी। ठीक है, विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। मात्रा क्या आएगी? बड़ी मात्रा आएगी सौ की। ठीक है ना। विकल्प नंबर चार देखिए, चार और दो में लगभग लगभग एक तरीके का ही लिखा गया है, सिर्फ लास्ट वाली जो मात्रा है उसको चेंज किया गया है। तो यहाँ पर आपने ये भी ध्यान रखना है कि सन्यासी में बड़ी ई की ही मात्रा लगेगी सौ में। ठीक है, प्रश्न संख्या तेरह है, देखिए किस में विसर्ग संधि है? तो यहाँ पर मैंने उज्ज्वल शब्द एक बार फिर से इसलिए लिखा है, क्यों? क्योंकि उज्ज्वल की जो शुद्ध वर्तनी है देखिए वो इस तरीके से ही होती है। दोनों जो आपके जौ हैं वो क्या हैं? आधे हैं। ठीक है, हम क्या कर देते हैं कि उ ज वल पूरा लिख देते हैं इसको। ठीक है, तो ये दोनों ही क्या लगेंगे इसमें? आधे लगेंगे उज्ज्वल। अब हमने इसमें देखना है कि विसर्ग संधि कौन सी है। तो इसमें जो विसर्ग संधि है देखिए वो है आपका निश्चल, नी जमा छल, नौ में छोटी की मात्रा फिर विसर्ग फिर छल। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन। अगर हम उज्ज्वल की बात करें तो इसमें कौन सी संधि है देखिए, इसमें आपकी व्यंजन संधि है, जबकि राजेंद्र में इसमें आपका गुण संधि है और अन्वेषण में आपका अयादि संधि है। तो ये संधियों के प्रकार और संधि को पहचानना कैसे है, इसके ऊपर भी हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है। आप चाहें तो उसको भी एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर देख सकते हैं, हिंदी व्याकरण के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है उसमें जाकर। चलिए प्रश्न संख्या चौदह देख लेते हैं। कारीगर में कौन सा प्रत्यय है? तो देखिए प्रत्यय मतलब ऐसे शब्दांश जो शब्द के अंत में जुड़कर शब्द का अर्थ परिवर्तित कर देते हैं, उन्हें उन्हें कहा जाता है प्रत्यय। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि प्रत्यय और उपसर्ग क्या है। उपसर्ग आपका जो ऐसे शब्दांश जो शब्द के पहले जुड़ जाते हैं और अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं। अगर प्रत्यय की बात करें तो ये आखिर में लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए अर है, गर है, कारी है या फिर ईगर है।
तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका गर, विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा कारीगर, जैसे जादूगर, बाजीगर। तो गर, गिरी है ना, गार, ठीक है। तो ये क्या है, ये आपके प्रत्यय हैं। तो गर इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। और अपने आप में कोई भी प्रत्यय नहीं है। बहुत सारे विद्यार्थी हो सकता है कि इसका उत्तर और करेंगे, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है विकल्प नंबर दो गर। प्रश्न संख्या पंद्रह है देखिए, यथेष्ट में कौन सा समास है? तो ये वाला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। यथेष्ट दो शब्दों के योग से बनाए, देखिए यथा जमा इष्ट। अगर हम इसमें संधि की बात करें तो इष्ट एक ही मात्रा लगी है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर गुण संधि है, ठीक है। ये पहचान है इसकी एक तरीके से, जहाँ पर एक ही मात्रा बीच में आ जाए तो उसमें गुण संधि होती है, यथा जमा इष्ट, ठीक है। तो देखिए जहाँ पर यथा शब्द पहले जुड़ा हो या यथा, हर, भर, आ, ऐसे शब्द जहाँ पर पहले आ जाते हैं उसमें कौन सा समास होता है, अव्ययीभाव समास होता है। तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। यथा जमा इष्ट यथेष्ट, क्लियर है, अव्ययीभाव समास। और अव्ययीभाव समास की ये भी पहचान है कि जिसका प्रथम पद क्या होता है, प्रधान होता है, उसे अव्ययीभाव समास कहा जाता है। प्रश्न संख्या सोलह है देखिए, कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तो क्रिया विशेषण क्या होता है, जो शब्द क्रिया की विशेषता बतलाते हों, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहला है बुद्धिमान है, मीठा है, तेज है। तो इसमें से हो सकता है कुछ एक विद्यार्थी मीठा की ओर जाए, मीठा अपने आप में क्या है, एक विशेषता है, लेकिन क्रिया इसमें कुछ भी नहीं हो रही है, ठीक है ना। और पहला भी इस तरीके का ही है, और बुद्धिमान, बुद्धिमान भी उसकी क्या है, विशेषता है। इसलिए सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर चार, तेज। तेज का मतलब है जैसे दौड़ना, दौड़ना अपने आप में एक क्रिया है, तेज दौड़ना क्रिया की विशेषता को तेज बतला रहा है, तो इसलिए तेज क्या है, क्रिया का विशेषण है, ठीक है, क्रिया विशेषण है। तो सही उत्तर होगा तेज। अगला प्रश्न है देखिए, बिजली का पर्यायवाची नहीं है। तो चपला, चंचला, अचला या फिर कोई नहीं। तो बिजली का जो पर्यायवाची है देखिए वो है अचला, सॉरी नहीं है वो है अचला। तो अचला का मतलब होता है धरा या धरती, भूमि, पृथ्वी, जो भी आप कह सकते हैं उसको, ठीक है। और इसके अलावा बिजली को क्या कहा जाता है देखिए, विद्युत या फिर आपको तड़ित भी इसको कहते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, जल में लगने वाली आग के लिए एक शब्द क्या है? तो बहुत सिंपल है ये, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है इसको भी, हालांकि ज़्यादातर पूछा ही जाता है कि जो जंगल में लगने वाली आग है उसको क्या कहते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको घुमा के पूछ दिया है कि जल में लगने वाली आग को क्या कहा जाता है, ठीक है। दावाग्नि, तो दावाग्नि होती है आपकी जो जंगल में लगती है, ठीक है। अगर बड़वाग्नि की बात करें तो बड़वाग्नि होती है आपकी समुद्र में लगने वाली आग या जल में लगने वाली आग। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, बड़वाग्नि। जठराग्नि मतलब पेट में लगने वाली आग, और क्रोधाग्नि मतलब गुस्से से आग बबूला होना, उसको कहते हैं क्रोधाग्नि, ठीक है। तो बड़वाग्नि इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या उन्नीस है देखिए, उसने परिश्रम तो बहुत किया परंतु सफलता नहीं मिली, वाक्य कैसा है? तो ये वाक्य है देखिए आपका संयुक्त वाक्य। तो संयुक्त वाक्य की पहचान क्या है, जिसके बीच में क्या आ जाए, परंतु लग जाए, या फिर ऐसे दो वाक्य जो सरल वाक्य आपस में मिलकर बहुत सारे वाक्य जब बनाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, संयुक्त वाक्य कहा जाता है, ठीक है। मिश्र वाक्य की पहचान है कि जहां पर पहला वाक्य दूसरे वाक्य पर आश्रित हो, ठीक है। सरल वाक्य जहां पर एक ही आपका क्या हो, कर्ता और कारक एक ही हो, ठीक है, सॉरी क्रिया एक ही हो तो उसको कहते हैं सरल वाक्य। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 20, जमीन चूसना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो देखिए जमीन चूसना मुहावरे का जो सही अर्थ है वो है धाराशायी होना। हालांकि पूर्ण नाश करना, करना की जगह अगर होना होता तो उसका सही उत्तर वो भी हो सकता था। ठीक है, यहाँ पर इसका जो सही उत्तर है वो है धाराशायी होना, जमीन चूसना मुहावरे का अर्थ। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए, ये आपके जो मनोविज्ञान से रिलेटेड हैं, साइकोलॉजी से रिलेटेड हैं, उनको रखा गया है, जो टीचिंग साइकोलॉजी है वहाँ से। विकृत लिखावट को कहते हैं, तो यहाँ से असक्षमता वाले जो भी प्रश्न हैं वहाँ से अक्सर एक प्रश्न जो है पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो ये है देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका डिसग्राफिया, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा, विकल्प नंबर दो। ठीक है, डिसलेक्सिया आपका पठन से है, डिस्थीमिया आपका डिप्रेशन से संबंधित है, जो बार बार किसी चीज़ को सोच के परेशान होता हो तो उसको कहते हैं डिस्थीमिया। डिस्कैलकुलिया जो है आपका ये है अंकों की गिनती से रिलेटेड, अगर किसी को दिक्कत आती है किसी बच्चे को तो उसको कहा जाता है डिस्कैलकुलिया। क्लियर है, तो डिसलेक्सिया बहुत महत्वपूर्ण है यहाँ से, और डिस्ग्राफिया और डिस्कैलकुलिया ये बहुत ही ज़रूरी है, इनसे रिलेटेड प्रश्न बनने की संभावना रहती है। चलिए अगला प्रश्न है देखिए, वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर एक, स्किनर। तो इन्होंने दिया है वंशानुक्रम एवं वातावरण की अंतःक्रिया के सिद्धांत का प्रतिपादन। ठीक है, बीने ने दिया है एक कारक सिद्धांत, और थॉर्नडाइक ने जो है बुद्धि के कितने प्रकार बताए हैं, तीन प्रकार बताए हैं, मूर्त, अमूर्त और सामाजिक। ठीक है, और इसके अलावा जो कोहलबर्ग हैं देखिए इन्होंने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया हुआ है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए थी इस प्रश्न से रिलेटेड। अगला प्रश्न है देखिए, पियाजे के औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बालक की किस आयु अवधि तक मानी जाती है? तो पियाजे ने होना था यहाँ पर, ये गलती से हो गया है। तो <clears throat> इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर चार, ग्यारह से लेकर के पंद्रह वर्ष तक। ठीक है, तो ये माना इन्होंने अवधि। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, निम्न में से क्या बुद्धि का एक प्रकार नहीं है? तो जो हम पीछे बात कर रहे थे, जो थॉर्नडाइक ने जो तीन बुद्धि के प्रकार बताए थे, मूर्त, अमूर्त और सामाजिक। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो मूर्त बुद्धि है उसको यांत्रिक बुद्धि भी कहा जाता है। यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि बुद्धि का एक प्रकार कौन सा नहीं है, तो वह आपका मानसिक बुद्धि, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। चलिए प्रश्न संख्या 25 देख लेते हैं, बच्चों का मूल्यांकन होना चाहिए, तो बोर्ड की परीक्षा के द्वारा, गृह परीक्षा द्वारा, या फिर सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है देखिए वो आपका विकल्प नंबर तीन होगा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा। क्लियर है। तो इस तरीके के प्रश्न जो है आपको टीचिंग साइकोलॉजी में देखने को मिलते हैं, जहां पर आपको लगता है कि जो प्रश्न का उत्तर है सेम सेम ही एक तरीके से दिखते हैं, तो वहां पर आपने बिल्कुल जो स्टूडेंट से रिलेटेड या स्टूडेंट्स के पक्ष में जहां पर बात की गई हो अक्सर वही वाला प्रश्न का उत्तर जो है होता है। चलिए प्रश्न संख्या 26 देख लेते हैं, कक्षा से पलायन करने वाले बालकों के प्रति आपका व्यवहार कैसा होगा? तो ये दमनात्मक होगा या फिर आपका दंडात्मक होगा, निदानात्मक होगा, फिर या फिर प्रशंसात्मक होगा। तो ये बहुत ही सिंपल प्रश्न है देखिए, यहाँ पर आपका निदान करना है उस चीज़ समस्या का एक तरीके से, तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा, निदानात्मक।
प्रश्न संख्या सत्ताईस है, देखिए, अभिक्रमित अधिगम किस पर आधारित है? तो देखिए अभिक्रमित जो अधिगम है, ठीक है, जिसको कहते हैं प्रोग्राम लर्निंग, है ना, तो ये किस पर आधारित होती है? सक्रिय अनुकूलन पर आधारित होती है। विकल्प नंबर एक इसका जो सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए अधिगम का सबसे उपयुक्त अर्थ क्या है? तो ये वाला प्रश्न आपके लिए भी है, मेरे लिए भी है। अधिगम का सबसे उपयुक्त अर्थ व्यवहार का संशोधन मेरे हिसाब से होना चाहिए। आपको क्या लगता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए प्रश्न संख्या उनतीसवां देख लेते हैं। देखिए असंगत युग्म कौन सा है? सीबीएसई उन्नीस सौ बासठ में स्थापित की गई थी, एनसीईआरटी 1961 में, एनसीटीई 1973 में। तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर तीन, एनसीटीई उन्नीस सौ तिहत्तर, जबकि यूजीसी उन्नीस सौ छप्पन बिल्कुल सही है, है ना। इससे रिलेटेड भी प्रश्न पूछा जाता है और इनकी जो फुल फॉर्म है वो भी शायद मैंने पीछे वाली वीडियो में आपके साथ डिस्कस कर ली है। अगर आपने वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार देख लें, या नहीं देखना चाहते हैं तो भी आप जो क्या करिए, इनको एक बार इनकी जो पूर्ण रूप है इनके, उनको पढ़ के जरूर जाइएगा। आज का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं हम कि कौन सा प्रश्न है। देखिए सर्वप्रथम मनुष्य जीवन को चार भागों में किसने वर्गीकृत किया है? तो देखिए इसका इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रूसो, और कौन से वो चार भाग हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।